हेलो दोस्तों, welcome back to Finance Jankari YouTube channel. दोस्तों आज के वीडियो के अंदर मैं आपको HDFC bank easy shop platinum debit card का UNBOXING & REVIEW देने वाला हूं। दोस्तों मैं ये किट को भी UNBOXING करूंगा और साथ ही साथ मैं आपको बताऊंगा भी ये जो डेबिट कार्ड है इस डेबिट कार्ड का क्या-क्या बेनिफिट्स है, क्या-क्या फीचर्स मिलते हैं, एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप इस वीडियो को लास्ट तक देखना। और दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो personal finance, banking and investment related updates पाने के लिए इस चैनल को अभी का भी सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं HDFC bank EASYSHOP Platinum का किट कुछ इस तरह से दिखता है। आप इस किट का बैक साइड भी देख सकते हैं, कुछ ज़्यादा खास इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे नहीं मिलता है। तो दोस्तों चलिए अभी हम इस किट का UNBOXING करते हैं और देखते हैं कार्ड कैसे दिखते हैं और इस कार्ड का क्या-क्या बेनिफिट्स और फीचर्स मिलता है। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ HDFC bank EASYSHOP Platinum जो डेबिट कार्ड है वो कैसे दिखते हैं, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे HDFC bank का जो EASYSHOP PLATINUM DEBIT CARD है वो कुछ इस तरह से दिखते हैं। ऊपर में आपको एक साइड में दोस्तों EASYSHOP का यहाँ पे लोगो मिलता है और ऑपोजिट साइड में आप देख सकते हैं HDFC bank classic लिखा हुआ है। ये जो अकाउंट के साथ आया है दोस्तों वो क्लासिक अकाउंट है, इसलिए यहाँ पे ऊपर में क्लासिक है। अगर आप एक नॉर्मल सेविंग अकाउंट या करंट अकाउंट होल्डर है तो आपका दोस्तों यहाँ पे क्लासिक लिखा जो है वो नहीं आएगा, ठीक है। और क्लासिक बैंकिंग क्या है अगर आपको नहीं पता तो उसका वीडियो ऑलरेडी मैंने चैनल के ऊपर डाल रखा है, तो आप जाके उसको देख सकते हैं। और दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है इंटरनेशनल डेबिट कार्ड, नीचे नाम और दोस्तों जो कार्ड नंबर वगैरह वो सारे डिटेल्स लिखा हुआ है, तो वो मैंने यहाँ पे हाइड कर दिया। और आप यहाँ पे देख सकते हैं नीचे वीज़ा लिखा हुआ है, यानी वीज़ा प्लेटिनम ये जो है डेबिट कार्ड है दोस्तों। दोस्तों आप इस कार्ड का ऑपोजिट साइड देख सकते हैं, वहाँ पे आपको सीवीवी जो है वो मैंने यहाँ पे हाइड कर दिया और बाकी सारे जो भी चीज़ें यहाँ पे लिखा हुआ है आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। दोस्तों अभी के टाइम पे जो भी कार्ड्स आते हैं वो नॉर्मली उसके ऊपर ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं रहता है, सारे चीज़ें वो जो कार्ड है उस कार्ड का फीचर्स एंड बेनिफिट्स के ऊपर ही रहते हैं। सो दोस्तों चलिए इस कार्ड को साइड में रखते हैं और देख लेते हैं इस किट के अंदर और क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पे मिलता है। दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ पे एक इन्वॉल्व मिलता है, जिस इन्वॉल्व में आपका नाम, आपका एड्रेस, ये सारे डिटेल्स होते हैं और साथ ही साथ आपका जो यहाँ पे प्लेटिनम डेबिट कार्ड है उस डेबिट कार्ड का नंबर और उस आपका जो HDFC bank का अकाउंट नंबर और साथ ही साथ आपका यहाँ पे जो डेली का एटीएम विड्रॉल लिमिट और डेली का शॉपिंग लिमिट, वो सारे लिमिट आपको यहाँ पे दिख जाएगा। तो दोस्तों आप इसको पॉज करके देख सकते हैं। मैंने यहाँ पे दोस्तों जो अकाउंट नंबर और जो कार्ड नंबर वगैरह वो मैंने यहाँ पे हाइड कर दिया और बाकी सारे इन्फॉर्मेशन आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो दोस्तों ये इन्वॉल्व ओपन करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं dear classic customer, thank you for opting for the HDFC bank platinum debit card, ठीक है। तो ये जो कार्ड का फीचर्स और जो बेनिफिट्स है वो यहाँ पे आपको मेंशन की गई है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं up to nine thousand cashback per year. ये कैशबैक भी आपको कैसे मिलेगा, पर मंथ सेवन फिफ्टी रुपीज़, वो भी मैं आपको बताऊंगा। और साथ ही साथ दोस्तों इस कार्ड के साथ वन करोड़ रुपीज़ का दोस्तों एक्सीडेंटल डेथ कवर आता है, यानी ये डेबिट कार्ड यूज करने वाले में से अगर कोई किसी का भी दोस्तों यहाँ पे एक्सीडेंटल हो, किसी का भी दोस्तों यहाँ पे एक्सीडेंट हो जाता है तो उसको अप टू वन करोड़ का यहाँ पे डेथ इंश्योरेंस मिल सकता है। लेकिन इसका कुछ यहाँ पे क्राइटेरिया होता है वो भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखना।
यहाँ पे आप देख सकते हैं बारह लाख रुपीस तो आपका आपको यहाँ पे पर्सनल एक्सीडेंटल डेथ कवर मिलता है। और जो वो वन करोड़ का जो डेथ कवर है दोस्तों वो इंटरनेशनल एयर, यानी अगर आप फ्लाइट में ट्रैवल करते हैं और उस दौरान आपका कुछ हो जाता है तो उस केस में आपको वन करोड़ मिलेगा। और अगर दोस्तों personal accidental death cover by road, by railway और दोस्तों यहाँ पे होता है तो आपको यहाँ पे अप टू यहाँ पे ट्वेल्व लाख रुपीस का आपको यहाँ पे इंश्योरेंस मिलता है, ठीक है। लेकिन उसके लिए भी कंडीशंस है, क्या कंडीशंस है मैं आपको बता देता हूँ दोनों का, मतलब international air accidental death cover और आपका जो यहाँ पे पर्सनल एक्सीडेंटल डेथ कवर मिलता है, ये दोनों का एक ही क्राइटेरिया दोस्तों कि आप ये जो कार्ड है इस कार्ड को आपको हमेशा यूज करते रहना चाहिए। मतलब जी जहाँ पे दोस्तों आपको क्या करना है कि आपको कोई भी एक ई कॉम ट्रांजेक्शन पर मंथ करना है मिनिमम, ठीक है। अगर आप हर महीने दोस्तों कोई ना कोई ई कॉम ट्रांजेक्शन करते हैं, मतलब आप ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं या ऑनलाइन कोई भी ट्रांजेक्शन करते हैं, तो अगर आप करते हैं दोस्तों तो आप इसके लिए एलिजिबल रहेंगे हमेशा। उसके साथ दोस्तों आप देख सकते हैं up to five lakh rupees का इंश्योरेंस मिलता है डेबिट कार्ड मिसयूज के अगेंस्ट। अगर आपका डेबिट कार्ड से कोई भी मिसयूज हो जाता है या आपका डेबिट कार्ड से दोस्तों कोई भी विड्रॉ हो जाता है जो आपके प्रेजेंस में नहीं होता है, या अगर आपने कभी किसी को ओटीपी शेयर नहीं किया फिर भी अगर आपका ये डेबिट कार्ड के थ्रू दोस्तों कोई भी ट्रांजैक्शन होते हैं तो वो जो ट्रांजैक्शन होता है उस ट्रांजैक्शन में आपको up to five lakh rupees का यहाँ पे मिसयूज का जो इंश्योरेंस मिलता है, मतलब अगर हो जाता है बाई चांस तो दोस्तों आपको यहाँ पे up to five lakh rupees तक का जो मिसयूज कवर है वो आपको यहाँ पे मिलेगा। लेकिन दोस्तों ध्यान रखिएगा ये कवर भी लेने के लिए आप खुद से किसी को भी ओटीपी शेयर मत कीजिए। अगर आप किसी को ओटीपी शेयर करते हैं उसके बाद ये ट्रांजैक्शन होते हैं तो दोस्तों आपको कोई भी यहाँ पे कवर नहीं मिलेगा, ठीक है। तो आप ये चीजें जरूर ध्यान रखना। और दोस्तों सबसे लास्ट में आप यहाँ पे देख सकते हैं up to four lakh insurance. ये इंश्योरेंस आपको कैसे मिलेगा? ये जो इंश्योरेंस दोस्तों ये फायर एंड बर्गलरी प्रोटेक्शन में आपको दिया जाएगा। यानी अगर आप दोस्तों ट्रैवल करते हैं आपका जो बैगेज है वो दोस्तों यहाँ पे लॉस्ट हो जाता है, कोई भी फायर इंसिडेंट होता है तो उस केस में आपको up to four lakh rupees आपको यहाँ पे मिलेगा। और दोस्तों नीचे भी आप देख सकते हैं कुछ खास आपको यहाँ पे नहीं मिलता है, ठीक है। सेफ्टी टिप्स वगैरह दिया हुआ है। और यहाँ पे दोस्तों जो payment and consumer finance HDFC bank का जो यहाँ पे कंट्री हेड है फरक राव, उसका यहाँ पे एक सिग्नेचर मिलता है। दोस्तों ये जो इन्वॉल्व है इसका ऑपोजिट साइड में भी आप देख सकते हो वही सेम फीचर्स आपको यहाँ पे बताया गया है। उसके नीचे आप यहाँ पे देख सकते हैं advantage of using a debit card, कौन कौन सा एडवांटेज है आपका डेबिट कार्ड यूज करने का वो सारे आपको यहाँ पे दिखेगा, ठीक है। तो सारे चीजें आप यहाँ पे पॉज करके पढ़ सकते हैं। चलिए दोस्तों अभी मैं आपको यहाँ पे ईयरली सेविंग का जो चार्ट दिया हुआ है HDFC bank की तरफ से वो मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो यहाँ पे ईयरली सेविंग्स जो प्रोडक्ट फीचर्स है उसका क्या क्या डिटेल्स है सारे यहाँ पे दिया हुआ है। तो आप इसको पॉज करके दोस्तों पढ़ सकते हैं। अगर मैं आपको डिटेल्स में बताऊंगा तो ये वीडियो बहुत ज्यादा लंबा हो जाएगा, ठीक है। उसके नीचे आप देख सकते हैं फोन बैंकिंग नंबर दिया हुआ है। अगर आप अपना कार्ड को ब्लॉक करना चाहते हैं या कोई भी आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप ये जो नीचे फोन बैंकिंग नंबर है उसमें आप कॉल कर सकते हैं। दोस्तों इसके अलावा आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको एक और यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट्स मिलता है, लिखा हुआ है your debit card is your EMI card. मतलब आप जो डेबिट कार्ड ईएमआई लेते हैं आप वो भी इस कार्ड से ले सकते हैं। अगर आप इसके लिए एलिजिबल होंगे तो आप अपना डेबिट कार्ड से भी दोस्तों जो ईएमआई है आप करवा सकते हैं। आप फ्लिपकार्ट या अमेजन या कोई भी दोस्तों शॉपिंग साइट में आप ईएमआई में कोई भी चीजें परचेस कर सकते हैं। दोस्तों डेबिट कार्ड ईएमआई का क्या क्या फीचर्स है वो भी यहाँ पे मेंशन किया गया है। अगर आप इसको भी पढ़ना चाहते हैं तो आप यहाँ पे दोस्तों पॉज करके वीडियो को पढ़ सकते हैं।
मतलब दोस्तों आप अपना जो डेबिट कार्ड इन्फॉर्मेशन है वो आप किसी को मत शेयर कीजिए, उसका एक यहाँ पे डॉक्यूमेंटेशन दिया हुआ है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। और साथ में दोस्तों जो यहाँ पे प्रोडक्ट फीचर्स है, salary savings account, current account का क्या क्या चार्जेस है, कितना ट्रांजैक्शन आप फ्री कर सकते हैं, वो सारे डिटेल्स आपको यहाँ पे दिया हुआ है। तो दोस्तों HDFC bank EasyShop platinum debit card का UNBOXING किया, उसके साथ साथ मैंने आपको बता दिया कि इस कार्ड के साथ आपको क्या क्या फीचर्स एंड बेनिफिट्स मिलता है। अभी चलिए बात करते हैं कि आपको जो seven fifty rupees per month का कैशबैक मिलता है इस कार्ड के साथ, वो आपको कैसे मिलेगा। दोस्तों देखिए उसका बहुत सारे तरीके हैं। अगर आप कोई भी बिल पेमेंट करते हैं, कोई भी यूटिलिटीज का बिल पेमेंट करते हैं, तो उस केस में आपको यहाँ पे up to seven fifty rupees one percent का कैशबैक मिलेगा। वो जो ट्रांजैक्शन है वो ऑनलाइन ट्रांजैक्शन होना चाहिए, आप ध्यान रखिएगा। दोस्तों अगर आप HDFC bank EasyShop platinum debit card का फीचर्स एंड बेनिफिट्स के बारे में डिटेल्स में जानना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन पे जाइए, वहां पे आपको HDFC bank का ऑफिशियल लिंक मिलेगा। उस लिंक को क्लिक करके आप सारे बेनिफिट्स और फीचर्स को अच्छे से पढ़ सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों अगर आपको मन में कोई भी क्वेरीज है, कोई भी डाउट्स है या कोई क्वेश्चन है तो आप नीचे पूछ सकते हैं कमेंट में, मैं आपको रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करूंगा। दोस्तों ये वीडियो पसंद आया तो एक लाइक कर दीजिए, एक लाइक से बहुत ही ज्यादा मोटिवेशन मिलता है। साथ ही साथ अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो banking, personal finance and investment related videos देखने के लिए इस चैनल को अभी का अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए दोस्तों मिलते हैं आप सबके साथ नया और एक फ्रेश वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।